हेलो बच्चों बच्चों हम लोग 7.11 करेंगे एक्सरसाइज और देखिए ये टोटली बेस्ड है Definite Integration की प्रॉपर्टीज पर। अगर आपने प्रॉपर्टीज वाले वीडियो और कॉन्सेप्ट को नहीं समझा है तो वो प्रीवियस वीडियो जो उसके पहले वीडियो है उसको जरूर देखिए, जिससे आपका कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो जाए। प्रॉपर्टीज कैसे एग्जांपल्स भी दिए हैं बड़े शानदार तरीके से, आप उसको समझ लेंगे तो ये चीजें बड़ी आसान लगेंगी। चलिए शुरू करते हैं। तो ये 7.11 या 7.11 पहली जो क्वेश्चन है वो 0 to pi by two cos square d x. अब इस क्वेश्चन का क्योंकि Definite Integration की हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है तो उसका फायदा हम लोग उठाएंगे। अदरवाइज कॉस स्क्वायर एक्स को निकालने के लिए हम क्या करते हैं, ध्यान दीजिएगा, आपके पास फॉर्मूला हुआ करता था two cos two x, two cos square x minus one, और यहां से कॉस स्क्वायर एक्स निकालते आप तो लिखते one plus cos two x. Indefinite integration की मैं बात कर रहा हूं। इसकी जगह ये रिप्लेस करते बेटा आप, ये, ये वैल्यू यहां पुट करते हो और इनडेफिनिट integration में निकालते और अंत में वैल्यू रखते। तो इतनी झंझटों को ना करना पड़े इसलिए हम प्रॉपर्टी यूज कर लेते हैं, क्योंकि प्रॉपर्टी इसलिए बनाई गई है या होती है जिसका यूज करेंगे हम लोग। तो प्रॉपर्टी यूज कर रहे हैं कौन सी, देखिए zero to pi by two, अगर मैं इसको आई बोल दूं तो ये आई हो गया, और यहां लगा देता हूं cos square pi by two minus x d x. ये प्रॉपर्टी मैंने कौन सी यूज की है, zero to a f x d x is equal to zero to a f a minus x d x. ये प्रॉपर्टी यूज की गई है। इसको मैंने बाई प्रॉपर्टी लिख दीजिए यहां पर साइड में, जरूर लिखिएगा एग्जामिनेशन में बाई प्रॉपर्टी। इसके बाद ये देखिए वैल्यू क्या बन जाने वाली है, ये हो जाएगा cos 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, तो ये बन जाएगा साइन स्क्वायर एक्स dx। बड़ी सुंदर बात। इस इक्वेशन को आप वन बोल दो बेटा, इसको बोल दो टू। अब हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर देंगे, पहली और दूसरी को ऐड करेंगे तो ये आई था तो आई और आई मिलके हो जाएगा यहां पर टू आई, और ये हो जाएगा zero to pi by two sine square theta plus cos square theta, sine square x plus cos square x dx. देख पा रहे होंगे आप। और sine square x plus cos square x की वैल्यू होती है वन, तो मैं आसानी से लिख सकता हूं zero to pi by two one d x यानी इसका integration हो जाएगा x, x और लिमिट लगा दी zero to pi by two, तो ये वैल्यू आ जाएगी पाई बाई टू। अब क्योंकि यहां पर टू आई था तो आंसर क्या होगा, मैं अभी स्क्रॉल नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं कुछ समझाना चाहता हूं वहां। टू आई की जगह आई क्या बन जाएगा आपका, आई बन जाएगा टू, इसके नीचे चला जाएगा, आंसर हो जाएगा पाई बाई फोर। तो ये आपका आंसर आ गया बेटा। देखिए समझ पाए होंगे। मैं बताना ही चाहता था कि अगर इन डेफिनिट की प्रॉपर्टी यूज नहीं करते आप तो आपको इस तरीके में जाना पड़ता और ये थोड़ा लेंथ आपको देता, जबकि ये प्रॉपर्टी तो मैंने समझाया है, दो तीन स्टेप लिखे हैं, वरना इस सवाल को आप ओरली कर सकते बिना लिखे। सोच के देखिए भाई, प्रॉपर्टी लगाई sine square x sine square plus cos square x होता है वन, तो इसकी वैल्यू आ गई एक्स, मतलब टोटल integration की वैल्यू हो गई एक्स, और दो बार जोड़ा है तो टू आई, तो pi by two upon two यानी पाई बाई फोर ओरली हो गया, आपको उसको कर लिखना ही नहीं पड़ा। यह है Definite Integration की प्रॉपर्टीज की पावर। कहां पर लगानी रहती है, जब आप प्रैक्टिस अच्छी करेंगे तो आसानी से लगा लेंगे। चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। आइए तो बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर टू, बहुत ही सरल है। देखिए zero to pi by two under root sine x upon under root sine x plus cos x दिया हुआ है। इसको हम लेट कर लेते हैं या कह देते हैं ये आई के बराबर है, ठीक है। अब इसमें प्रॉपर्टी लगा देंगे तो फिर ये आई के बराबर है, प्रॉपर्टी लगा दी zero to pi by two, यहां लिख दिया sine pi by two minus x. कौन सी प्रॉपर्टी लगा रहे हैं बेटा, देखो मैं दिखा दूं आपको, मैं लगा, हम लोग लगा रहे हैं zero to a f x d x is equal to zero to a f a minus x d x वाली Definite Integration की प्रॉपर्टी, और यहां पर बाजू में लिख देना चाहिए बाई प्रॉपर्टी। ये जो स्टेप किया है हम लोगों ने, इसके लिए बाई प्रॉपर्टी बाजू में ब्रैकेट में डाल दो या ऐसे लिख दो। और यहां पे देखिए क्या वैल्यू हो गई, sine pi by two minus x, और यहां हो गया cos pi by two minus x, ठीक है। इस वाले को बोल दो इक्वेशन नंबर वन, इसको मैं वन बोल देता हूं, और अभी इसको हम लोग थोड़ा सॉल्व करके टू बोल देंगे। फिर आई चलते हैं zero to pi by two, ऊपर वैल्यू हो गई sine 90 minus theta cos theta होता है, ये रहा कॉस थीटा यानी कॉस एक्स अपॉन ये वैल्यू आ जाएगी cos x sine 90 minus theta, और कॉस 90 माइनस थीटा होता है साइन एक्स। अब इस इक्वेशन को टू बोल दो। हम लोग फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर देते हैं, पहली और दूसरी इक्वेशन को हम ऐड कर देंगे। जैसे ही आप ऐड करेंगे आई और आई मिलके इधर हो जाएगा two i left hand side पर, और राइट हैंड साइड पे देखिए तो डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमिनेटर सिंपली ऐड हो जाएंगे। तो zero to pi by two, ऊपर वैल्यू आ जाएगी रूट साइन एक्स plus root cos x upon under root sine x plus under root cos x dx. अब देखिए न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम है, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, वैल्यू वन आ गई। बहुत ही सिंपल और आसान बन जाता है सवाल। वन डी एक्स और इसकी वैल्यू आप जानते हैं एक्स होती है, लिमिट लगा दीजिए zero to pi by two, तो अब भी आप जानते हैं कि इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाई बाई टू। अब थोड़ा सा मैं ऊपर लेके चलता हूं आपको। अब ध्यान दीजिएगा, कई बच्चे गलती क्या कर देते हैं, ये जो वैल्यू आई है ये आई है two i is equal to pi by two. कई बच्चे यही झटके में आंसर लिख देते हैं, इस टू को भूल जाते हैं, तो आपको लगेगा अरे ये कैसे भूल जाते हैं, लेकिन मैंने देखा है बहुत बच्चे भूल जाते हैं, तो जस्ट कीप इन माइंड कि ऐसी गड़बड़ी ना हो। तो आई की वैल्यू हो जाएगी पाई बाई फोर बेटा, और ये आपका आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर टू का। क्या रखा है, बहुत छोटा सवाल, एक छोटी सी प्रॉपर्टी लगने के बाद आप आसानी से इन सवाल को लगा पा रहे हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, आइए। तो बच्चे करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड, बहुत ही सरल, जिस मेथड जिस प्रॉपर्टी से क्वेश्चन नंबर वन और टू लगाए सेम यही प्रॉपर्टी सेम यही मेथड लग जाएगा। तो इसको मैं बोल देता हूं आई, ठीक है साहब, और हम लोग बाई प्रॉपर्टी कौन सी प्रॉपर्टी यूज करेंगे अभी देखिए दिखाता हूं। Zero to pi by two लिख दो, यहां पर लिख देंगे sine pi by two minus x, ऊपर पावर रही थ्री बाई टू, नीचे रहा sine power three by two और यहां आ गया pi by two minus x plus cos power है थ्री बाई टू, अंदर आ गया pi by two minus x और ये रहा डी एक्स। बाई प्रॉपर्टी चाहो तो लिख दो, चाहो क्या लिखना ही जरूरी है, और प्रॉपर्टी आपने कौन सी यूज की है ये भी अगर आप मेंशन करना चाहें तो और सुंदर बात हो सकती है, एक मिनट ही लगता है। तो zero to a f a minus x d x, ये पहले दो सवालों में जो प्रॉपर्टी लगी थी यही प्रॉपर्टी हम लोगों ने यहां भी लगाई है। बाई प्रॉपर्टी आपने ये लिख दिया, लिख सकते हैं। अब देखिए कितनी आसान हो जाती है कहानी, ये बन जाएगा zero to pi by two, यहां मैं आई ही लिख देता हूं बेटा, ये साइन नाइन्टी माइनस थीटा है, pi by two minus theta होता है cos theta three by two x, नीचे वैल्यू हो गई cos three by two x plus sine three by two x और ये रहा डी एक्स। इसको इक्वेशन नंबर टू बोल दो, पहली वाली को इक्वेशन नंबर वन बोल देते हैं। फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर देते हैं हम लोग, जो हम लोगों ने पिछले दो सवालों में किया था। आप देखेंगे यहां आ जाएगा टू आई, आई और आई मिलकर, और यहां डिनोमिनेटर क्योंकि दोनों का सेम है देखिए, इसलिए सिंपली दोनों जुड़ जाएंगे। Sine three by two x plus cos three by two x upon Sine three by two x plus cos three by two x d x. Numerator और डिनोमिनेटर देखिए सेम है बेटा, दोनों कैंसिल आउट हो गए और वैल्यू क्या मिली, zero to pi by two one d x, यानी आप जानते हैं इसका Integration हो जाएगा x और zero by two pi by two इसकी लिमिट लग जाएगी। Pi by two minus zero रखेंगे तो वैल्यू आ जाएगी पाई बाई टू। अब यहां पर ये टू आई की वैल्यू थी पाई बाई टू जो निकाली है देखिए अंत में वहां, तो ये आई कितना हो गया बेटा, आई हो गया पाई बाई फोर और ये आपका आंसर आ गया। देखिए कितने आसानी से आप आंसर निकाल सकते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का, कोई परेशानी नहीं है, बस सवाल देख के थोड़ा लगता है पता नहीं कितनी पावर लगी हुई है, जबकि सवाल बहुत ज्यादा सरल है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ, आइए। तो बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें भी वही प्रॉपर्टी लगेगी जो पिछले तीन सवालों में लगी है। ऐसा मत समझ लेना कि हर सवाल में ही प्रॉपर्टी लगती है। अब सवाल उस टाइप के मिल गए तो क्या कर सकते हैं आप, है ना। तो इसको बोल दो आई पहले, तो इसको कह दिया आई और इसको कह दो इक्वेशन नंबर वन साहब, ठीक। अब बाई प्रॉपर्टी आप प्रॉपर्टी यूज कर लेंगे, zero to pi by two, ऊपर हो गया कॉस की power five pi by two minus x, नीचे आ गई वैल्यू साइन की power five and pi by two minus x plus cos power five pi by two minus x. और आप जान ही रहे हैं कि प्रॉपर्टी वही जो हम लोगों ने इसको लिख दो बाई प्रॉपर्टी बाजू में, बाई प्रॉपर्टी वही सब चीजें, और प्रॉपर्टी आपने इस्तेमाल वही की है zero to a f x d x की जो प्रॉपर्टी है Definite Integration की, zero to a f a minus x d x. बड़ी आसान सी बात है, कोई भी इसमें ऐसी बात नहीं है जो आपको तंग करे। यहां पहुंच जाते हैं, लिखते हैं i is equal to cos pi by two minus x होता है साइन एक्स, तो ये वैल्यू बन जाएगी zero to pi by two sine की पावर फाइव एक्स अपॉन, इसी तरह ये बन जाएगा कॉस की power five x sine ninety minus theta या sine pi by two minus theta cos theta होता है, और इसी तरह कॉस का बन गया साइन, और इसे हम लोग कह देते हैं इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन नंबर वन और टू को ऐड कर दीजिए, कुछ भी नहीं करना है तो फर्स्ट और सेकंड को ऐड कर दिया जैसे बाकी सवालों में किया था, और आई और आई मिलके हो गए टू आई। यहां पर देखिए दोनों का डिनोमिनेटर अगेन सेम है, तो न्यूमिनेटर सिंपली ऐड हो जाएंगे।
चलिए यही कलर यूज करते हैं, five x plus cos five x upon sine की power five x plus cos की power five x d x. अब आप देख रहे हैं न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर एकदम सेम है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो गया बेटा, और कैंसिल आउट होने पे वैल्यू क्या मिली, zero to pi by two one d x, यानी जैसा पिछले सवालों में सेम फॉर्मेट यूज करते आए हैं, अब तक तो याद भी हो गया होगा आपको, और इसकी वैल्यू आ जाएगी पाई बाई टू। अब यहां पर आई थी value two i is equal to pi by two, तो हमारा आई क्या होगा, आई होगा पाई बाई फोर। तो ये देखिए अक्सर सवाल, क्योंकि प्रॉपर्टी वही लग रही है, सब कुछ वही बन रहा है, लिमिट वही है, आंसर भी लगभग वही आ जा रहा है। तो आई की वैल्यू पाई बाई फोर होगी। क्वेश्चन नंबर फोर इस तरीके से बहुत सिंपल तरीके से आप कर सकते हैं। तो चलते हैं बेटा हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, आइए। तो आइए बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। ध्यान दीजिएगा, ये जो मॉडुलस वाले सवाल हैं वो बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। अक्सर हर दूसरे सवाल या हर तीन सवालों में दो बार इसके प्रश्न या इसके क्वेश्चंस आएंगे बोर्ड एग्जामिनेशंस में। इसका एक एग्जाम्पल भी था, उसको मैंने पिछले जो वीडियो है, प्रीवियस वीडियो, उसमें बताया है एट लेंथ, एक एक चीज समझा के, वो आप जरूर देख लीजिएगा। वो आप जब देख लेंगे तो मॉडुलस का कोई क्वेश्चन आएगा आप जरूर सही कर पाएंगे। और यहां पर एट लेंथ हम लोग बताएंगे, लेकिन वो लेंथ एक गजब की है, वीडियो आपके दिमाग में उतर जाएगा। एनीवे, यहां पर देखिए जो मॉडुलस फंक्शन होता है, इस फंक्शन की बात करें तो ये फंक्शन हमारा मॉडुलस फंक्शन है। इस मॉडुलस फंक्शन को आप किस तरह ब्रेक करते हैं, उम्मीद है मॉडुलस फंक्शन पता होगा। X प्लस टू पॉजिटिव लिखते हैं, कब? जब हमारा x प्लस टू की वैल्यू ग्रेटर और इक्वल टू जीरो होती है। भाई ये वैल्यू अगर पॉजिटिव होगी या जीरो के बराबर तो ये लिख देंगे। इसका मतलब क्या हो गया कि x की वैल्यू माइनस दो से बड़ी या दो माइनस दो के बराबर हो। तीसरी वैल्यू में, दूसरी वैल्यू में माइनस एक्स प्लस टू लिखते हो जब हमारा x plus two less than zero हो। इसका मतलब क्या है, x की वैल्यू जब माइनस टू से छोटी हो। इसका नॉलेज होना मस्ट है, वरना मॉडुलस फंक्शन को आप सिंपल फंक्शन में तोड़ ही नहीं पाएंगे। तो ये खेल कहां का है, माइनस टू पे अदला बदली है। माइनस टू से पहले अलग बिहेवियर और टू पर माइनस टू से छोटे पे अलग बिहेवियर, बड़े पर अलग बिहेवियर, छोटे पे अलग बिहेवियर। ठीक है, अब हम लोग यहां पर बात पकड़ते हैं, इस मॉडुलस के अंदर जो एक्सप्रेशन दिया होता है इसको फाइंड करते हैं साहब कि ये कहां पर जीरो हो रहा है। तो इसके अंदर का फंक्शन यानी x प्लस टू की वैल्यू लिखते हैं और ये आ जाती है सिंपली x बराबर इसको मुझे ऐसे लिख देना चाहिए, x प्लस टू बराबर जीरो तो x बराबर माइनस टू, यानी यहां समझ गए हैं ये खेल माइनस टू पे हो रहा है। तो नंबर लाइन अगर हम लोग देखें, ये बातें हम लोगों ने एट लेंथ बताई हैं पिछले एग्जाम्पल में, जबरदस्त तरीके से जरूर देखें। माइनस फाइव टू फाइव, यानी यहां जो प्लेइंग ग्राउंड है, यानी जिसकी हमको चिंता करनी है वो माइनस फाइव से फाइव के बीच की, बाकी उससे पहले बात का टेंशन ही नहीं है। इसके बीच में ये खिलाड़ी और आ गया माइनस टू, इसका मैं कलर बदल लेता हूं, ये देखिए कि यहीं यहां कहीं पर आ जाएगा माइनस टू, ऐसे लिख देता हूं। तो हमारे पास इस पूरे इंटरवल के बीच में माइनस फाइव फाइव के बीच में दो इंटरवल उपलब्ध हो गए। देखिए इसके बाद की हमको टेंशन नहीं, इसके पहले की हमको टेंशन नहीं, क्योंकि सवाल में लोअर अपर, लोअर लिमिट और अपर लिमिट माइनस फाइव फाइव है। बड़ी सुंदर बात साहब। अब यहां पर हम लोग देखते हैं कि माइनस फाइव और माइनस टू के बीच में ये मॉडुलस फंक्शन प्लस है कि माइनस है, बड़े सवाल हो चाहे छोटे सवाल हो, तो साफ तौर पे दिख रहा है कि माइनस फाइव और माइनस टू से के बीच की कोई वैल्यू, यानी माइनस थ्री अगर ले लो तो माइनस थ्री पर ये x प्लस टू निगेटिव हो जाएगा। तो ये इन दोनों के बीच में निगेटिव है, तो निगेटिव अगर फंक्शन है तो मैं लिख देता हूं निगेटिव, और माइनस टू माइनस फाइव के बीच में ये फंक्शन है पॉजिटिव, क्योंकि माइनस टू से पांच के बीच में कोई वैल्यू ले लीजिए, जीरो ले लीजिए, वन ले लीजिए, टू ले लीजिए, जो भी वैल्यू रखेंगे x प्लस टू क्या दे देता है, पॉजिटिव वैल्यू। भाई x की जगह समझ पा रहे हो ना, x की जगह x प्लस टू लिखा है। अब यहां मान लीजिए आपने इसके बीच की कोई वैल्यू ले लीजिए, कोई भी ले सकते हैं, जैसे माइनस वन ले ली सपोज, यहां कहीं मिलेगी माइनस वन, तो x की जगह माइनस वन रखोगे तो ये वैल्यू कितनी आ गई, plus one, which is greater than zero, इसलिए पॉजिटिव लिख दी। बात समझ पा रहे हैं? तो उधर पॉजिटिव इधर निगेटिव, यानी अब हम इसको माइनस फाइव से फाइव का खेल, इस खेल को अब देखिए इतना समझे, अब हम लोग इस खेल को क्या करेंगे, इसको हम लोग ब्रेक करेंगे माइनस फाइव से लेकर माइनस टू तक। पहले कहां से कहां ब्रेक करना है, इसको अभी मॉडुलस फंक्शन मैंने लिखा रहने दिया, कोई जल्दीबाजी नहीं। फिर इसके बाद माइनस टू से ब्रेक करेंगे पांच तक, माइनस टू से ब्रेक किया पांच तक, x plus two d x, और ये ब्रेकिंग बाई प्रॉपर्टी ही है, इस प्रॉपर्टी होती थी ना जिसको आप ब्रेक कर सकते थे, कौन सी प्रॉपर्टी थी अभी आपको याद दिला देता हूं या दिखा देता हूं। देखिए तो ये प्रॉपर्टी थी एबीसी वाली, यानी property number P two, P two देखिए ए टू बी जाना था तो ए टू सी और सी टू बी जा सकते थे आप, ये प्रॉपर्टी है तो वही प्रॉपर्टी इस्तेमाल कर ली और लिख दिया बाई प्रॉपर्टी। कलर ले लेता हूं रेड फिर से, ठीक। अब देखिए इसके अंदर माइनस पांच से माइनस दो के बीच में ये वैल्यू है निगेटिव, आपको दिख रहा है ये निगेटिव है। अगर ये निगेटिव है, यहां पे आ जाओ ना, x is less than minus two दिख ही रहा था, तो निगेटिव का मतलब है ये जो मॉडुलस फंक्शन इसको माइनस एक्स प्लस टू लिखना चाहिए हमको। तो मैं यहां पर लिख दूंगा माइनस फाइव माइनस टू और माइनस एक्स प्लस टू। ये देखिए मॉडुलस फंक्शन को सिंपल फंक्शन में तोड़ लिया।
और इंटरवल को ब्रेक करने का भी तरीका होना चाहिए अपने पास। आगे चलते हैं, माइनस टू से पांच तक। इस माइनस टू से पांच में ये फंक्शन पॉजिटिव इन नेचर है, तो पॉजिटिव इन नेचर है, आप देख भी रहे हैं x की value greater than equal to minus two होगी तो ये पॉजिटिव है, तो x प्लस टू यानी उसके लिए पॉजिटिव है इस इंटरवल में, तो हम लिख देंगे x प्लस टू क्योंकि ये पॉजिटिव है, इसलिए निगेटिव नहीं आएगा, क्योंकि इस इंटरवल में ये आप देख रहे हैं पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव होने की वजह से ये कहानी हो गई। आप अभी देख सकते हैं कि x प्लस टू यहां पर पॉजिटिव था और खेल खत्म हो गया। आप, आप समझ पा रहे होंगे मेरी बात, इसलिए पॉजिटिव लिखा। बस अब इसके बाद कुछ नहीं रह गया इस सवाल में, अब ये सिंपल सवाल हो चुका है। तो इसको मैं माइनस कर लेता हूं बाहर और x को डिफरेंशिएट इंटीग्रेट करेंगे तो x square upon two, two को इंटीग्रेट करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा। लिमिट लगा दो माइनस फाइव से लेके माइनस टू तक के। यहां जाइए साहब, तो ये हो गया x square upon two plus two x, two x जी हाँ बिल्कुल, और ये वैल्यू हो गई माइनस टू से पांच। कांस्टेंट ऑफ integration कतई मत लगाना इसके अंदर, डेफिनेट में नहीं लगाया जाता। आगे चलते हैं, वैल्यू रखो भाई, तो वैल्यू रखी माइनस टू, तो माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो फोर आ जाएगा, तो फोर अपॉन टू कैलकुलेशन कर रहा हूं, चलो एक बार लिख देते हैं फोर अपॉन टू प्लस यहां माइनस टू रखोगे तो ये आ जाएगी वैल्यू माइनस फोर, ये एक ब्रैकेट में डाल दो, अगली ब्रैकेट में माइनस फाइव डाला हमने तो माइनस लिख दीजिए, और ये हो जाएगा twenty five upon two, minus five यहां रखोगे तो आ जाएगा माइनस टेन। ये पहले की कहानी इसलिए ब्रेक किया कि आप समझ पावे, अगले की कहानी फिर से लिख देते हैं। पांच रखोगे तो पच्चीस अपॉन टू, आगे कर लो प्लस टेन, फाइव टू जा टेन, माइनस रखा, माइनस टू रखोगे तो फोर अपॉन टू, यहां रखोगे तो माइनस फोर। ये देखिए ये कहानी आ गई। मुझे लगता है इसको यहीं पे सॉल्व कर लेना चाहिए, थोड़ा आसानी लगेगी कहानी में। तो ये four by two minus four है, ये तो हो जाएगा साहब दो, दो में से माइनस चार जा रहा है तो माइनस टू आ जाएगा। यहां आ जाओगे तो एलसीएम एलसीएम ले लो साहब, तो नीचे हो गया टू, ऊपर वैल्यू आ गई पच्चीस माइनस बीस, है ना। अब थोड़ा कैलकुलेशन तो भाई जो है वो तो है ही है, एलसीएम ले लो टू, तो पच्चीस प्लस बीस, यहाँ माइनस था यहाँ प्लस है, ठीक है साहब। हाँ जी, अब आगे चलते हैं, माइनस, यहाँ भी टू वैल्यू आ जाएगी, two minus four minus two, ये लिख दिया। अब आगे कैलकुलेशन करेंगे हम लोग, तो यहाँ तक लेके आता हूँ और फिर आगे चलते हैं हम लोग। अभी माइनस को बाहर ही रखो भाई, और ये वैल्यू हो गई माइनस टू माइनस, तो ऊपर वैल्यू आ जाएगी पाँच अपॉन दो, सब ठीक है। और आगे चलो, आ गई 45 अपॉन टू प्लस टू, ठीक। अब देखिए आगे फिर चलते हैं, टू एलसीएम लिया था तो आ जाएगा minus nine upon two, solve तो आप कर ही लेंगे, चार आ जाएगा और ये जुड़ जाएगा, प्लस यहां कर दो तो आ जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन टू। आगे चलते हैं, ये वैल्यू हो गई nine by two plus forty nine by two, LCM हो गया दो, फोर्टी नाइन में नाइन जोड़ दीजिए, फिफ्टी एट मिला आपको। अब डिवाइड मार दीजिए आप, टू टू जा फोर, टू नाइन जा एटीन, तो ट्वेंटी नाइन इसका आंसर आ रहा है। तो बच्चों देखिए इसका आंसर 29 आ गया। बहुत आसानी से आप सवाल कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा बेटा, ऐसे मॉडुलस के क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में आपको 100% मिलने ही हैं। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ये तो सवाल मैंने समझाया ही समझाया, लेकिन जो प्रीवियस वीडियो है जिसमें एग्जाम्पल था पहले ही जहां तक, उस एग्जाम्पल वाले वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि उसमें मैंने एट लेंथ उस सवाल को फाड़ के रख दिया है, जिससे आपके दिमाग में घुसे ही जाए, एक एक चीज समझा मारिए। तो ऐसा ही करिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आइए। तो बच्चों आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। अब क्योंकि क्वेश्चन नंबर फाइव को ठंडे दिमाग से सीख लिया है तो इसमें हम लोग सीधे अटैक करेंगे। तो अटैक करने का मतलब क्या है कि मॉडुलस के अंदर जो वैल्यू रखी है उसको पहले जीरो के बराबर कर लो। तो आपने क्या देखा कि x, x is equal to five आ गया, ठीक। यानी ये जो फंक्शन है, यहां मैं लिख देता हूं एक बार, नहीं कहीं कंफ्यूजिया ना जाओ। तो यहां पर हमने क्या देखा कि ये पॉजिटिव इन नेचर होगा x माइनस फाइव। कब ऐसा होगा? जब हमारी x की वैल्यू पांच से बड़ी होगी या बराबर होगी, ठीक है। x की वैल्यू पांच से अगर बड़ी होगी तो दिख रहा है ना पॉजिटिव है, और जब ये x की वैल्यू पांच से छोटी होगी तो आपको दिख रहा है कि वे फंक्शन निगेटिव फंक्शन चला जाएगा। तो ये मॉडुलस में ही जब ये अंदर वाला निगेटिव होता तो निगेटिव साइन के साथ आता, ये पॉजिटिव हो गया। अब यहां इसको ब्रेक कर लो बेटा, नंबर लाइन खींची, दो से आठ चले गए, दो पकड़ा और आठ पकड़ा, इसके बीच में कौन खिलाड़ी आया था? पांच नंबर था, यहां कहीं पांच नंबर लिख लो। अब इसके जो इंटरवल बन गए, आप समझदार हैं, वो इंटरवल कुछ ऐसे बने बेटा, देखे है ना, इसके बाद की चिंता नहीं, इसके पहले की चिंता नहीं, क्योंकि सारा खेल दो से आठ में ही चलना है। अब दो से पांच के बीच में देखिए, दो से पांच में के बीच में तो ये वैल्यू आई, देखिए x is less than five, minus आ गई तो ये वैल्यू है निगेटिव, और यहां वैल्यू कितनी है पॉजिटिव। इस एक्सप्रेशन की बात कर रहे हैं। अब इसको तोड़ तो फोड़ डालिए, तोड़ फोड़ देते हैं, यानी इस वैल्यू को मुझे अब लिख देता हूं, दो से आठ को ब्रेक कर दीजिए दो से पांच में, और मैं यहां लिख देता हूं पांच से लेकर चले जाएंगे आठ तक, ये तो ब्रेकिंग हो गई। अब दो से पांच के बीच में जो मॉडुलस फंक्शन है वो माइनस वाला है, तो माइनस एक्स माइनस फाइव इस मॉडुलस फंक्शन को तोड़ लिया आपने। अब समझ पा रहे होंगे ना मेरी बात। अगर आप चाहें तो एक स्टेप और लिख सकते हैं, यहां पर मैं लिख ही दूं, कोई बच्चा बिल्कुल किसी कीमत पे कंफ्यूज आए ना। ये लिखिए, मैंने लिख दिया मॉडुलस फंक्शन ही लिख दिया, अभी हटाया ही नहीं, जिससे एक स्टेप बढ़ जाए और आपको समझने में बिल्कुल तकलीफ ना आए। अब चलते हैं अगले स्टेप पे बच्चों। अब ये मॉडुलस फंक्शन दो से पांच के बीच में क्या रखेगा, निगेटिव वैल्यू दे रहा है। तो इस कहानी में जब x is less than five है, यानी इसके बीच की कहानी, तो ये माइनस एक्स माइनस फाइव हो जाएगा ये फंक्शन। देखो तो इस फंक्शन को पूरा लिख दो, दो से पांच minus x minus five d x plus, और इस पांच से आठ के बीच में पॉजिटिव है, ये देखिए ग्रेटर देन फाइव हो गया ना, पांच से बड़ा, तो ये मॉडुलस फंक्शन क्या है, पॉजिटिव इन नेचर है। तो इसको लिख दो पांच से आठ और वैल्यू हो गई x minus five d x. ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, ध्यान रखिएगा, इसी पे सारा जोर है। आगे चलते हैं। अब अब इस माइनस को पहले ही अंदर कर दो, क्योंकि पिछली बार में माइनस को टैकल करना पड़ा था, तो मैं इसको लिख देता हूं दो से पांच, पांच minus x d x plus पांच से आठ x minus five d x. चलिए साहब, अब इसको हम लोग इंटीग्रेट करके फटाफट लिख लेते हैं। तो ये वैल्यू हो गई साहब five x minus x square upon two, दो से पांच लिमिट, यहां चले x square upon two minus five x और लिमिट लगा दी पांच से लेकर आठ तक। ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं, वैल्यू पुट करते हैं, बस वैल्यू पुट करके आंसर लेना है। पांच रखा तो अब मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट कर रहा हूं, पांच रखेंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस, पांच रखेंगे तो आ जाएगा पच्चीस बाई दो, ठीक ऐसे लगा देते हैं इसके अंदर की माइनस ये टू वैल्यू पुट करोगे तो दो रखोगे तो पांच दो आई दस, दो रखोगे तो चार बटे दो प्लस इधर आ जाओ, बात समझ में आ रही होगी, आठ रखी दीजिए तो sixty four upon two minus forty minus पांच रख दो तो पच्चीस बटे दो माइनस पच्चीस। ये देखिए मैंने सारी वैल्यूज रख दी इसके अंदर। अब इसको सॉल्व करना है, सॉल्व तो आप कभी भी कर सकते हैं, फिर भी मैं कर देता हूं, सवाल तुम लोग कर ही रहे हैं। तो 25 बटे 25 में से 25 बटे दो घटाओगे तो 25 बटे दो ही आएगा, ठीक, आधा ही तो घटाया है इसमें से, 50 माइनस पच्चीस हो जाएगा। और यहां आपने किया तो कितना आ जाएगा, 20 माइनस फोर यानी 16 बटे दो यानी 8, या दो हो गया, 10 में से दो घटा दो 8 आ गया, ये कहानी इसकी खत्म हो गई। यहां आ जाओ बत्तीस, चौसठ अपॉन दो बत्तीस, बत्तीस में से चालीस घटाया माइनस एट, इधर आ जाइए, पच्चीस बटे दो में माइनस पच्चीस घटा रहे हो तो क्या वैल्यू आ जाएगी, माइनस पच्चीस बटे दो, और माइनस माइनस प्लस यानी प्लस पच्चीस बटे दो। सॉल्व कर लीजिएगा, इसमें तो कोई सिखाने वाली बात साहब है नहीं। अब आगे चलते हैं हम लोग। अब इसको देखिए ओपन कर दीजिए तो पच्चीस बटे दो, पच्चीस बटे दो जुड़ जुड़ के हो जाएगा पच्चीस, और आठ और आठ जुड़ के हो जाएगा सोलह, तो पच्चीस में आठ दीजिए घटा, तो ये तो सबको मालूम है आंसर आता है नौ, तो ये हो गया साहब आंसर नाइन, और ये सवाल आपका हो गया, तो आंसर इज नाइन। तो आंसर साहब नौ आ गया। और ये वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं मॉडुलस के क्वेश्चन, तो जरूर जरूर अच्छे से समझ लेना। नौ तो आ गया, और क्वेश्चन क्या था उसके दर्शन एक बार करा देता हूं। ये देखिए क्वेश्चन की कहानी थी, इस तरह पकड़ के चलिएगा। उम्मीद है ये आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, आइए। तो बच्चों आइए लगाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, बहुत ही आसान सवाल। ये देखिए क्वेश्चन दिख रहा है, आई लिख लो इसको, और एक छोटी सी प्रॉपर्टी यूज कर लेंगे हम लोग जीरो टू वन। और प्रॉपर्टी कौन सी यूज करने जा रहे हैं, ये हर बार अभी तक शुरू में बहुत सवालों में यूज की है। Zero to a f x d x is equal to zero to a f a minus x d x. इसी प्रॉपर्टी को लगाएंगे यहां पर बेटा, तो x की जगह लिख देंगे हम लोग वन माइनस एक्स, और यहां लिखेंगे one minus one minus x, और ये टोटल की पावर n dx, और बाजू में लिख देंगे बाई प्रॉपर्टी, बाई प्रॉपर्टी, जैसे कि टीचर को मालूम रहे आपने क्या खेल खेला है। आगे चलते हैं हम लोग। अब यहां पर वैल्यू हो गई zero to one, one minus x, यहां पर इसको ओपन करेंगे one minus one plus x की पावर एन डी एक्स। अब जान रहे हैं plus one minus one cut गया बहुत ही अच्छी तरीके से, तो जीरो टू वन, और यहां वैल्यू हो गई one minus x into x की पावर एन डी एक्स। अब इससे ये एक्सप्रेशन बहुत ज्यादा आसान है, क्योंकि वन माइनस एक्स पे पावर एन लगी थी, यहाँ एक्स पे ही पावर एन लगी है, तो ये बड़े आसानी से किया जा सकता है। तो इसको आप क्या करिए, जीरो टू वन एक्स की पावर एन से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो एक्स की पावर एन माइनस एक्स की पावर एन प्लस वन आ जाएगा डी एक्स। अब सिंपली इसको इंटीग्रेट कर मारिए, थोड़ा मैं उसको ऊपर ले जाता हूं। अब कुछ भी नहीं करना, इसको इंटीग्रेट करोगे तो लिखोगे x n plus one upon n plus one, यहां करोगे तो लिखोगे x n plus two upon n plus two, खेल खत्म। और लिमिट लगा दो जीरो टू वन। आप जानते हैं वन वैल्यू पुट करेंगे तो वन की पावर एन प्लस वन कोई मतलब नहीं, वन ही आएगा। N plus one minus one put करोगे फिर one upon n plus two, और जब जीरो डालोगे तो ये सारी वैल्यू तो हो जाएगी जीरो, तो बात खत्म उसकी, क्योंकि x दोनों जगह जीरो जीरो पड़ेगा। अब ये वैल्यू आ गई, चाहो तो इसको फैक्टराइज कर लो, मतलब फैक्टराइज तो है ही, एलसीएम लेके थोड़ा सॉल्व कर लो। तो यहां वैल्यू आ गई n plus two minus n minus one, n और n कट गया, दो में से एक गया एक, तो वैल्यू आ गई one upon n plus one into n plus two. ये आपका साहब आंसर आ गया।
तो बच्चों देखिए बहुत ही आसानी से ही आपने आंसर निकाल लिया। ऐसे सवालों में प्रॉपर्टी कितनी मदद करती है आपने देखा ही, और इसको आप घबराए ना। कई बच्चों को ये समस्या रहती है कि कहां पर कौन सी प्रॉपर्टी लगाएंगे। देखिए प्रॉपर्टी पहले तो समझिए उसका डेरिवेशन जो कि प्रीवियस लेक्चर्स में दिया है, प्रॉपर्टी क्या होती है ये दिमाग में होना भी चाहिए। उसके बाद जब 15-20 सवालों में प्रैक्टिस करेंगे then you get very easy feel कि हाँ भाई आपको अंदाजा होने लगेगा बिल्कुल अच्छी तरीके से कि ऐसे सवाल बनाए जा रहे हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, जरूर कर लेंगे, बस थोड़ा प्रयास करते रहें। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 8 पर आइए। तो बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर 8, बहुत ही सरल है, प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। इसको हम लोग बोल देते हैं आई, और बाई प्रॉपर्टी देखिए आप लिख सकते हैं इसको 0 to pi by 4 log 1 plus tan pi by 4 minus x. ये क्या किया है, ये बाई प्रॉपर्टी हम लोगों ने लिख दिया है। वही प्रॉपर्टी यूज की है जो कई बार मैंने बताई 0 टू ए वाली, जहां पर आप इसको आसानी से लिख सकते हैं 0 to a f a minus x d x. अधिकतर अभी तक यही प्रॉपर्टी हम लोग इस एक्सरसाइज में लगाते फिरे हैं। तो इस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल किया और ये पाई बाई टू ना होके पाई बाई फोर है, तो इसको मैं कर देता हूं पाई बाई फोर। ये देखिए जो वैल्यू है pi by four minus x. अब आपको मालूम है टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा देंगे यहां पर। अब इसको मैं लिख लेता हूं I is equal to 0 to pi by four log, यहां पर वैल्यू है 1 प्लस, यहां लिखेंगे tan a minus tan b upon 1 plus tan a into tan b. कुछ नहीं कर रहे हैं, टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा रहे हैं, दैट्स ऑल, कोई स्पेशल चीज हो ही नहीं रही है यहां। अब आपको यह भी पता है कि टेन पाई बाई फोर की जो वैल्यू होती है वो 1 होती है, लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो इसको अगेन हम लोग 1 रख के सिंप्लीफाई कर लेंगे, तो ये वैल्यू मिल जाएगी लॉग 1 प्लस, यहां हो गई value 1 minus tan x upon 1 plus tan x. आप देख पाए होंगे बड़े आराम से टेन पाई बाई फोर की जगह 1 वैल्यू डाल दी गई है। आगे चलते हैं, 0 to pi by 4, LCM ले लो बेटा इसका। जब हम लोग एलसीएम लेंगे तो नीचे आ जाएगा 1 प्लस टेन एक्स, ऊपर है 1 plus tan x plus 1 minus tan x. देख पा रहे होंगे बच्चों। अब देखिए इसको आगे लेके चलते हैं हम लोग, और यहां पर बड़े आसानी से दिख रहा है कि टेन एक्स और टेन एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो आई की वैल्यू क्या मिलेगी, 0 to pi by 4 log value रही 2 अपॉन 1 प्लस टेन एक्स।
ठीक है साहब। अब देखिए यहां पर इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको लिख दीजिए i is equal to zero to pi by four, log की प्रॉपर्टी तो लिख दीजिए log two minus log one plus tan x. Modulus इसलिए लगा दिया क्योंकि ये तभी डिफाइंड ही होता है जब ये वैल्यू पॉजिटिव इन नेचर हो। तो ये हमारी आ गई dx वैल्यू। अब देखिए ये कह दो इक्वेशन नंबर टू साहब, और इक्वेशन नंबर पहली सवाल से, तो ये पहली वाली जो इक्वेशन थी यानी जो सवाल था हमारे पास वन प्लस टेन एक्स, ये इक्वेशन नंबर वन इसको मैं बोल रहा हूं। इस इक्वेशन को और उस इक्वेशन को ऐड करेंगे तो देखिए ये zero to pi by four log one plus tan x इसमें भी है पॉजिटिव और उसमें निगेटिव है, तो वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो देखिए क्या रहा, अब यहां पर जब इक्वेशन वन और टू को आप ऐड करेंगे बेटा वन प्लस टू को, तो लेफ्ट हैंड साइड पे मिलेगा आपको टू आई और zero to pi by four log two d x ही रह जाएगा, क्योंकि ये जो माइनस वाला टर्म है ये ऊपर वाले से ऐड करने पे कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब ये वैल्यू क्या रही यहां पर देखिए लॉग टू तथा कांस्टेंट चला गया बाहर और zero to pi by four one d x. अब इसको आसानी से आप लिख सकते हैं, यहां पर लॉग टू लिखिए, ये वैल्यू x आ गई और ये रही zero to pi by four value. आगे कर लेते हैं हम लोग, अब ये वैल्यू हो गई टू आई और वहां आ गई वैल्यू कितनी, pi by four log two. Upper और लोअर लिमिट लग देंगे निकल आवेगा। अब यहां से आई देखो कितना आ गया, आई हो गया टू नीचे, तो pi by eight log two, बस ये रहा आपका आंसर। इस तरीके से आप देखिए आंसर निकाल सकते हैं, pi by eight log two. तो इस तरह से क्वेश्चन किया जा सकता है। ऐसे क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट होते हैं बेटा, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है, एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाला सवाल है, आपको आना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर नाइन को करते हैं बेटा, वही प्रॉपर्टी फिर से लगाएंगे हम लोग। अब इसको अगर मान लीजिए आई कह दें तो बाई प्रॉपर्टी हम लिख सकते हैं जीरो टू टू, और इस टू की जगह वैल्यू पुट कर दीजिए कितनी, टू माइनस एक्स, और यहां पे यूज कर दीजिए टू और एक्स की जगह टू माइनस एक्स। प्रॉपर्टी कौन सी लगाई है वही बेटा बार बार लिख रहे हैं, लेकिन है वही, याद हो गई होगी अब तक तो आपको। Zero to a f a minus x d x, और यहां लिख दो बाई प्रॉपर्टी आपने किया है, जैसे टीचर को मालूम रहे क्या आप स्टेप फॉलो कर रहे हैं। अब ये वैल्यू हो गई I zero to two two minus x, यहां पर टू टू कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा रूट एक्स, यानी एक्स की पावर में लिख देता हूं हाफ। बस अब क्या बचा, अब ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आपके हाथ में आ जाएगा, एक्स की पावर हाफ से मल्टीप्लाई कर दो, ये रहा, और हाफ से इसको मल्टीप्लाई करोगे पावर आ जाएगी थ्री बाई टू।
वन प्लस आधा, ठीक। अब इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, क्या रखा है इसमें, तो I is equal to पहले का integration करेंगे तो टू एक्स की power half plus one upon half plus one, और लिमिट लगानी होगी अपने को जीरो से लेकर दो तक। X की पावर थ्री बाई टू को इंटीग्रेट करेंगे तो तीन बटे दो प्लस वन अपॉन तीन बटे दो प्लस वन, और लिमिट लग जाएगी यहां पर जीरो टू टू। ये रही लिमिट। अब इसको सॉल्व करना करना है और थोड़ी कुछ करना है। आइए देखिए कितना सरल रहता है ये सब। एक में आधा जोड़ेंगे थ्री बाई टू मिलेगा, तो मैं यहां थोड़ी वैल्यू लिख देता हूं, टू लिखा, नीचे आ जाएगा कितना थ्री बाई टू, यानी ये हो जाएगा टू बाई थ्री। भाई पलट के मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर, ठीक। ऊपर वैल्यू रही x की पावर तीन बटे दो, जीरो से दो minus three by two plus one यानी फाइव बाई टू, इसको लिख सकते हो टू बाई फाइव मल्टीप्लाई करते हुए, और ये वैल्यू रह गई पांच बटे दो, जीरो टू टू। अब यहां पर कुछ कटा था नहीं कटा था, कोई बात नहीं, ये चार बटे तीन को कर लो बाहर, ये डिस्टर्ब करेगा बेकार बेकार, अब वैल्यू रख दो, तो ये टू की पावर थ्री बाई टू और जीरो तो जीरो ही हो जाएगा, खेल खत्म। टू बाई फाइव रख लो बाहर और फिर टू रखा तो टू की power five by two minus zero, खेल खत्म हो चुका है। अब वैल्यू आ गई कितनी, four upon three into two की power three by two minus two upon five into two की पावर फाइव बाई टू। ये आपका आई आया है बेटा। अभी इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो बेटा बेटा इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं, कोई इसमें दम तो है नहीं। तो ये रहा देखिए एलसीएम ले लो, ये समझ पा रहे होंगे उम्मीद है। ये रहा एलसीएम आ गया फिफ्टीन और एलसीएम आ गया, ये पांच से कर दो मल्टीप्लाई तो फाइव, इसको टू का, इसको लिख दो टू का स्क्वायर चार को, और इंटू है टू की power three by two add कर देंगे अभी ना, और यहां था तीन मल्टीप्लाई हो गया है, ये दो की वैल्यू वन इंटू दो का पावर फाइव बाई टू, बस ये रहा फाइव, ये पावर गई ऐड, तो ये हो गया कितना दो, इसमें जोड़ दो तीन बटे दो में तो कितना आ जाएगा सेवन बाई टू। तीन बटे दो में जो दो जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा सेवन बाई टू माइनस तीन, ये एक जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा टू की पावर सेवन बाई टू। दिख रहा है ना आपको, एक जोड़ोगे five by two plus one seven by two upon fifteen. अब ये ये पांच इंटू है यहां पर, तो टू की पावर सेवन बाई टू ले लो कॉमन बेटा, तो बचा पांच माइनस तीन अपॉन पंद्रह। अब इसको ये फिर से दो आ गया तो टू इंटू टू की power seven by two upon fifteen. अब पावर ऐड हो जाएंगी एक और तो नाइन बाई टू आ जाएगा, तो ये हो गया टू की power nine by two upon fifteen. ये आंसर हो गया। अब कुछ इसमें वैल्यू निकल रही है जो कि आसान तरीके से लिखी जा सकती है, तो लिख लीजिए। ये रही आई की वैल्यू, एक बार वो वैल्यू इधर लिख लेता हूं अपॉन फिफ्टीन। अब इसको आप लिखने का तरीका क्या हो गया भाई, इसको लिखना चाहें तो टू की पावर नाइन है और इसको पूरे फैक्टर में अगर लिखना हो तो क्या लिखेंगे। अब देखिए इसको लिखा जा सकता है टू लिखिए, नाइन बाई टू को लिख दीजिए eight plus one upon two, यही खत्म कर देते हैं सवाल। अब इसको लिख सकते हो टू की पावर फोर प्लस आधा, ठीक है भाई ना। अब इसको लिख सकते हो टू की पावर फोर और टू की पावर हाफ, ये सब कैलकुलेट कर लीजिएगा, कुछ दम थोड़ी होता है। टू की पावर फोर तो कितना हो गया सोलह, और ये हो गया रूट टू और ये हो गया फिफ्टीन, ये आपका आंसर आ गया। तो जहां तक आप सॉल्व कर पाइए कर लीजिए। तो सॉल्विंग प्रोसेस है, अलजेब्रा है, क्लास नाइन से आप सीख रहे हैं, जरूर कर पा रहे होंगे। तो ये बड़ी आसान सी बात है और इस तरह से क्वेश्चन आ जाएगा। अब चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर, आइए। तो चलिए बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टिक कर लीजिए। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट मैं लिख देता हूं और इसको जरूर ध्यान रखिएगा। चलिए करना शुरू करते हैं। ये सपोज करिए हमारा वैल्यू आई है और इसको थोड़ा सा पहले थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे। Zero to pi by two, इस टू को पावर रेस कर लीजिए, लॉग साइन स्क्वायर एक्स लिख सकते हो, पावर चली गई इसमें। फिर log a minus log b है तो इसको लिखा जा सकता है साइन टू एक्स। देखिए ध्यान से, इस एक्सप्रेशन को ऐसे लिख सकते हैं, लॉग में पावर ऊपर रेस कर दीजिए बाय प्रॉपर्टी, फिर log a minus log b तो लॉग ए अपॉन बी, इस तरह लिख लिया। आगे चलते हैं हम लोग, फिर i is equal to zero to pi by two log, इसको लिख लेते हैं साइन स्क्वायर एक्स तो है ही, नीचे को लिख लेते हैं two sine x into cos x d x. ठीक, ये समझ पाए होंगे मेरे ख्याल से, ऐसा ना हो कि कोई बच्चा इसी में भड़क जाए। ये वैल्यू रही, देखिए मैं कर देता हूं एक बार, मुझे लग रहा है कई बच्चे अगर मान लीजिए नहीं थोड़ा सा जानकारी लिए हुए हैं तो ये देखिए, उसके बाद log a minus log b करोगे तो लॉग ए अपॉन बी, इस तरह देखिए लिखा हुआ है ये, कहीं ऐसा ना हो मिस कर जाओ कुछ। अब यहां पे आ गया साइन एक्स और स्क्वायर से वैल्यू कट गई, sine x upon cos x tan x होता है, तो y i is equal to zero to pi by two log आ गई value tan x upon two d x. ये देखिए ये वैल्यू आ गई। अब इसको मैं आसानी से लिख सकता हूं zero to pi by two, log की प्रॉपर्टी फिर से यूज कर रहा हूं, log tan x d x minus two थी ना, तो minus zero to pi by two log two d x. ध्यान से देखिए, इसको टेन एक्स बाई टू था तो log a minus log b वाला सिस्टम यूज करके कर दिया है। अब यहां पर देखिए इस वाले integration को अलग से एक integration मान लेते हैं बच्चों, मैं कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूं, इसको हम लोग बोल देंगे I one, और इस I one की वैल्यू कैलकुलेट करके यहां पे पुट कर देंगे, क्योंकि ये तो आंसर आ ही चुका है, इसमें तो कुछ दम है नहीं, तो ये तो हम निकाल ही लेंगे, लेकिन इसकी वैल्यू कैलकुलेट करते हैं कितनी आनी चाहिए। तो इसको इक्वेशन नंबर चाहो तो वन बोल दो, उधर जगह नहीं है तो मैं इधर लिख देता हूं। अब यहां पर I one हमारे हाथ में है, I one की वैल्यू है zero to pi by two log tan x d x. अब इसमें प्रॉपर्टी यूज कर लेते हैं हम लोग, zero to pi by two log tan pi by two minus x. इसको आप मॉडुलस साइन के अंदर रख दीजिए, क्योंकि सारा चीज मॉडुलस में ही होना चाहिए, डिफाइंड होगा तो ही हम लोग चीजें कर पाएंगे। ठीक है, एनीवे अभी मैं इसको सीधे लेके चल रहा हूं, तो ये वैल्यू बन गई dx। ये प्रॉपर्टी यूज की है, इसको लिख दो बाई प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी यूज की है बेटा? वही जो अक्सर सवालों में यूज कर रहे हैं हम लोग। मैं उसका कलर बदल लेना चाहता हूं, जैसे अलग अलग सब दिखे आपको। प्रॉपर्टी वही जीरो टू ए वाली, f x d x is equal to zero to a f a minus x d x वाली, ये प्रॉपर्टी यूज की है बेटा, ठीक, जिससे आप कहीं कंफ्यूज किसी भी हालत में ना हो। आगे चलते हैं हम लोग, थोड़ा सा उसको ऊपर ले जाना होगा, यहां पहुंचे। अब देखिए ये लॉग ये हो जाएगा cot x zero to pi by two log tan ninety minus theta होता है कॉट एक्स। अब देखिए इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को ऐड कर देंगे हम लोग, इन दोनों इक्वेशन को जोड़ रहे हैं, तो वैल्यू क्या आ गई टू आई वन, और ये वैल्यू हो गई zero to pi by two log tan x plus log cot x d x. अब देखिए लॉग की प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर लेंगे हम लोग, इसको लिख सकते हो log tan x into cot x, log की प्रॉपर्टी के अनुसार, ठीक। अब यहां पर देखिए क्या वैल्यू बन गई zero to pi by two log one, क्योंकि टेन एक्स कॉट एक्स आपस में कैंसिल हो जाएंगे। लॉग वन की वैल्यू बच्चों जीरो होती है, ये आपको पता है, तो ये जीरो इंटू डी एक्स यानी इसकी वैल्यू हो गई जीरो, क्योंकि लॉग हमारा ये जीरो होता है, ठीक। तो ये वैल्यू हो गई आपकी कितनी, शून्य। ये बेस लिखी है, उससे घबरा मत जाना, ई कहां से ले आए सर, ये जहां नहीं लिखा रहता वो नेचुरल लॉग ही होता है, वो ई पे ही चलता है, नहीं लिखा है तो भी ई ही है, नहीं लिखने का मतलब वही समझेंगे। तो ये वैल्यू जीरो हो गई। तो इससे हम लोगों ने क्या रेफरेंस निकाला बेटा, तो रेफरेंस ये निकला कि ये टू आई वन बराबर जीरो, तो I one बराबर भी जीरो, तो I one की वैल्यू जीरो हो गई। तो इस I one की वैल्यू हम लोग ऊपर पुट कर देंगे जहां हमने ये इक्वेशन मानी थी। देखिए यहां पर ये I one हमारा जीरो के बराबर आ गया, तो ये पूरा टर्म ये जो है ये जीरो हो जाएगा। दिख पा रहा होगा आपको क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो निकाली है। तो इस आई की वैल्यू क्या आ गई, आगे चलते हैं, थोड़ा सा शिफ्ट करेंगे। इस आई की वैल्यू यहां रोकते हैं, इसी वैल्यू में यानी केवल ये बचा ही तो जीरो था ही, तो जीरो माइनस पाई, पाई लिखना भी ठीक नहीं है, तो जीरो और ये रहा माइनस लॉग टू कांस्टेंट है, और integration zero to pi by two one into d x, यानी इसको आप लिख सकते हैं माइनस लॉग टू, यहां एक्स आ जाएगा, लिमिट लगाएंगे zero to pi by two, तो आ जाएगी वैल्यू, आप समझ रहे हैं pi by two log two, और यही देखिए आपका आंसर आ जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, दो प्रॉपर्टीज लगी थी, वैल्यू आ रही है minus pi by two log two. इस तरीके से क्वेश्चन पाई बाई टू था, पाई बाई फोर था, पाई बाई टू ही था, तो ये आंसर हो जाएगा minus pi by two log two. इस तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं आप।